Cross cultural psychology, counselling across cultures. ज़ाहिर है जब हम कल्चर और मेंटल हेल्थ की बात करते हैं तो फिर हम Counselling की भी बात करेंगे। हम पिछले कुछ मॉड्यूल्स में कल्चरली कॉम्पिटेंट काउंसलर की बात कर चुके हैं। ऐसा माहिर नफ्सियात या ऐसा माहिर मशवरा नफ्सियात काउंसलर जो हर कल्चर में एक ही जैसी महारत से Counselling प्रोवाइड कर सके। कल्चर जैसा हमने कहा कि एक ऐसी वे ऑफ लाइफ है जो जनरेशन टू जनरेशन ट्रांसफ़र होता है, ठीक है। तो यही कल्चर आपको बताता है कि क्या खाना है, क्या पीना है, किस तरह से खाना है। सब जान कायम रखने के लिए खाते हैं, सब अपने आप को महफूज रखने के लिए घर बनाते हैं, सब अपने जिस्म को सर्दी गर्मी से बचाने और अपनी पर्दा और शर्मया को कायम रखने के लिए लिबास पहनते हैं। अब इन तीन चीज़ों को ही देख लें, आपका कल्चर ही डिफाइन कर रहा है कि, और कल्चर के अंदर उस मुल्क की इकोनॉमी भी आ जाती है, उस मुल्क की प्रोडक्शन और इंडस्ट्री भी आ जाती है। जो कपड़ा पाकिस्तान में प्रोड्यूस हो रहा है और जिस तरह सिल रहा है और जो बाकी लोग पहन रहे हैं, ये तीनों चीज़ें आपके कपड़े की चॉइस को करेंगी, यही तीनों चीज़ें आपके मकान की चॉइस को करेंगी, प्लस ऑफ कोर्स फाइनेंशियल, और यही तीनों चीज़ें आपकी फूड को भी करेंगी। मतलब मेरे यहाँ पाइनएप्पल नहीं ग्रो करता तो पाइनएप्पल तो इम्पोर्टेड है, तो यहाँ कभी आ गया ताज़ा ना आया। नारियल लाहौर में नहीं है, कराची में है। Mushroom is not our product but उगाई भी जा सकती है। स्ट्रॉबेरीज नहीं होती थी, उगने लग गई हैं। अब आपको यहाँ पे ताज़ा स्ट्रॉबेरी का शेक मिलेंगे, बट सौ साल पहले स्ट्रॉबेरियाँ कोई नहीं उगाता था, तो इट वॉज लाइक कि घर में किसी ने दो चार उगाई और ख़ास तौर पे आपको चखा दी, जबकि फालसा घरों में भी होता था, जामन होता था। सो सी, आपकी इकोनॉमी, ज्योग्राफी, कल्चर डिटरमिन करता है कि आप क्या खा पी रहे हैं, क्या पहन रहे हैं। अब ये सोचें कि इसी से आपकी जो वैल्यूज़, लैंग्वेज है वो डिफाइन होती है। हमने पहले भी देखा कि जो मेंटल हेल्थ के प्रॉब्लम्स हैं वो किस किस जगह से आते हैं और उनमें क्या क्या सर्विसेज होती हैं और उन सर्विसेज के बारे में कल्चरली क्या मसाइल पेश आ सकते हैं। अब जब Counselling को लेके चलें कि Counselling की जो पूरी एंटरप्राइज है इसमें क्या चीज़ें हैं, एक Counselling का प्रोसेस या एंटरप्राइज है और एक काउंसलर है जो कि एक इंसान है। इंसान एक कल्चर में रह रहा है और जो एंटरप्राइज है वो भी एक कल्चर के गिवन नॉर्म्स के अंदर, उसके माहौल के अंदर, उसके पूरे फ्रेमवर्क के अंदर है। सो, आप।
जब काउंसलर के तौर पे बात करते हैं तो आप उसका वो बैकग्राउंड कि ये कहाँ से है, वहाँ क्या खाया पिया पहना कैसे रहा जाता है। अगर एक काउंसलर इस बात से आगाह नहीं है कि सुबह उठ के दादी को नज़र आना और दादी को सलाम करना और दादी ने शाम को आपको पूछना, हमारे कल्चर में एक नॉर्म है, आम बात है, तो अगर वो वो कोई Counselling उस पर्सपेक्टिव में कर ही नहीं सकेगा इंसान जिसको सिर्फ ये पता है कि फैमिली सिंगल यूनिट होती है। तो Counselling के प्रोसेस में ये एक कॉम्प्रिहेंसिव प्रोसेस है, ठीक है। तो कल्चरल स्टडी के लिए इस प्रोसेस को हम डिवाइड करते हैं। एक तो काउंसलर एज एन इंडिविजुअल है, फिर काउंसलर की अपने काउंसली से या जिसको वो मशवरा दे रहा है उसकी रिलेशनशिप है, उसके बाद है कि उसने तशखीस क्या किया, diagnosis, then the treatment plan, then the action on the treatment plan, then follow up on the treatment afterwards के ट्रीटमेंट काम कर रही है कि नहीं, और आखिर में हम ख़त्म करते हैं with payment to the services. तो ये जो सात स्टेप्स हैं, सेवरल पार्ट्स हैं, इसमें डिवाइडेड होती है। अब कल्चरली इन तमाम हिस्सों में से किसी हिस्से में कुछ आपको डिफरेंस नज़र आ सकता है, ठीक है। यानी किसी कल्चर में डायग्नोसिस जो है उसको समझा ना जा सके या एक्सेप्ट ना किया जाए, तो ये एक मसला काउंसलर को पेश आता है। किसी कल्चर में वो कहें कि जी आपने बातें ही की हैं तो पैसे किस बात के, तो शहरों में तो लोग इस बात को समझते हैं, लेकिन बहुत से कल्चर्स ऐसे होंगे जहाँ वो नहीं समझेंगे कि हम किस चीज़ की पेमेंट कर रहे हैं, ठीक है। तीन हज़ार, पाँच हज़ार, दस हज़ार एक घंटे का हम काउंसलर को दे रहे हैं, what is it that we are getting. अच्छा, फिर रिलेशनशिप बड़ी फ़र्क होती है। हम अक्सर बड़ों को रखते हैं काउंसलर की जगह पे, कल्चरल एक स्कीमा है हमारा। तो होता यह है कि जब आप काउंसलर के साथ रिलेशनशिप बनाते हैं तो आप या तो उसको बहन भाई, दोस्त, माँ बाप, टीचर, इन्हीं चीज़ों में फिट करने की कोशिश करते हैं, और जो उन रिश्तों में आपका तरीका होता है वही तरीका Counselling रूम में ले आते हैं। तो दैट इज़ आल्सो समथिंग कि जिन लोगों ने दोनों मुल्कों में प्रैक्टिस की है वो अक्रॉस cultures की Counselling में ये वाले पॉइंट्स जो हैं वो बताते हैं। बहुत से cultures में पहले बड़ों से पूछा जाता है रहनुमाई के तौर पे, ठीक है, एंड uh, उनको ज़िंदगी की हर चीज़ में उनसे एडवाइस ली जाती है, वो कहानियाँ भी सुनाते हैं, वो आपको नसीहतें भी करते हैं और सबक आमूज़ बातें भी जिनसे आप सीख के कुछ चीज़ें Counselling तक पहुँचने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती, क्योंकि आप वो अदब, आदाब, प्रॉब्लम सॉल्विंग, ट्रबल शूटिंग।
किरदार की चीज़ें, किसी सिचुएशन में बिहेव करने के तरीके, इवन बीमारी या परेशानी की हालत में किस तरह से आप कोई एड ले सकते हैं, ख़ुद को कैसे बेहतर कर सकते हैं, क्या मदद आती है और किस तरफ से आती है, इंसानों से और इंसानों को बनाने वाले से। ये चीज़ें कल्चरली डिफाइंड होती हैं, इसीलिए Counselling across culture में इसे रिजेक्ट नहीं करना होता। यानी ये कि नहीं जी ये तो इसके तो कुछ नहीं होता। जैसे मैंने पहले भी जिक्र किया कि हमारी एक यहाँ पे साइकोथेरेपिस्ट हैं, वो अक्सर सदका एडवाइस करती हैं क्योंकि it is something which is in the cultural schema and archetype of our culture and it has a cosmic influence. जब आप कुछ देते हैं तो आपकी तरफ वापस कुछ आता है, और लेते जाएं नेमतों को और देना तो उससे वो चीज़ रुक जाती है और उसकी बरकत उठ जाती है। Now this is a concept which is very prevalent in our culture and if you believe in that we must do it, क्योंकि इसको करना आपके लिए फ़ायदेमंद है, क्योंकि हम इसी स्कीमा के अंदर, इसी बिलीफ सिस्टम के अंदर पले बढ़े हैं, तो it will benefit our mental health and in our counselling the counselor should remember that these practices will benefit the person whom they are advising. मैंने अक्सर सुना, एक जगह एक दफ़ा सुना कि मसला डिप्रेशन का भी था, कुछ फैमिली के प्रॉब्लम्स का भी था, तो मैं उनको एक बुज़ुर्ग के पास भी ले गई and you will be surprised कि एक साइकोलॉजिस्ट जिसने वेस्ट में ट्रेनिंग ली, पाकिस्तान में ली, और वो एक बुज़ुर्ग के पास गई, क्योंकि जहाँ ख्वाबों का मामला हो और दुआ का मामला हो, आपको हर तरह की बरकत समेटनी चाहिए। As a psychologist I strongly believe that all avenues should be open. वो डाइट है, वो फिजिकल एक्सरसाइज है, वो न्यूट्रिशन है, वो होम्योपैथी है, वो Counselling है या वो स्पिरिचुअल गाइडेंस है। If anything helps your mental health, your mood, your sadness and makes you a better thinker and better uh, in your functioning, by all means one should adopt it. तो ये हमारे कल्चर से ये लाइंस हैं और ये गाइडेंस है जो मैं दे सकती हूँ। तो ट्रेडिशनल हीलर्स की बात हो रही थी, तो मैं इस तरह उनको लेके गई, तो उन्होंने कहा कि पहली बात आप अपने दिल से ये समझें कि मेरे शौहर बहुत अच्छे हैं और मेरी सास भी अच्छी है। Just say this to yourself. और मुझे लगा कि ये बात काउंसलर भी कहते हैं, लेकिन जिस अंदाज में उन्होंने कही और जो उनके उनके पीछे एक जो विजडम, दानिश और रूहानी आगाही नज़र आ रही थी उन बुज़ुर्ग की, कि मैंने ज़ारो कतार रोते देखा एक्चुअली इस खातून को जिसको मैं लेके गई थी। और एक बहुत ऐसा काम जो बहुत से साइकोलॉजिस्ट नहीं कर सके थे, that I saw happening, which was opening up of all the sadness and stored up trauma in her and feelings in her, जो कि उसका उस प्रैक्टिस में जो कि एक स्पिरिचुअल इंसान से मिलने से उन पर तजर्बा गुजरा। अब Counselling में आगे चल के होता है कि डायग्नोसिस एंड ट्रीटमेंट प्लान क्या है, तो उसमें ज़रूरी है कि जो चार फैक्टर्स हैं एक रियलिस्टिक प्लान बनाया जाए। काउंसलर का अपना जो नॉलेज है, उसकी अंडरस्टैंडिंग जो है वो आम चीज़ों के बारे में क्या है कि क्या हो रहा है, फिर उसकी अवेयरनेस है कि क्लाइंट जो है वो अपने कल्चर के अंदर जहाँ पे वो पले बड़े हैं, जहाँ से आ रहे हैं, उसके अंदर वो उनकी अकल्चरेशन किस तरह है। फ़र्ज़ करें Counselling across culture का मतलब ये है कि कोई बाहर से आके मेरे कल्चर में करे या कोई अपने कल्चर में बैठ के किसी और मुल्क के किसी और कल्चर के इंसान की करे, तो उसको ये समझना चाहिए कि मेरा क्लाइंट अपने कल्चर से कितना इन टच है, वो कितना कुछ उसको अपने अंदर उस लिए हुए है और वो उसके अंदर मौजूद है, वो सारा कल्चर का जो इम्पैक्ट है, स्कीमा है, बिलीफ सिस्टम है। और उसके बाद आप अपने क्लाइंट्स की कितनी विलिंगनेस है कि जो कुछ आप सजेस्ट कर रहे हैं उसको ठीक करने के लिए, उसकी ट्रीटमेंट के लिए वो उसमें हिस्सा लेगा। एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम जो अक्सर Counselling across cultures में पेश आता है कि हम लोगों को पकड़ लाते हैं और ये कहते हैं कि जी आप बात कर लें तो आप ठीक हो जाएंगे, वो नहीं तब तक फ़ायदा उठाएंगे जब तक वो उसमें पूरा हिस्सा नहीं लेंगे। चाहे मैं आपको पूरा रमज़ान किसी के सामने बिठा दूं तो आपका दिल और आपकी नॉलेज तब बदलेगा जब आप उसमें खुद हिस्सा लेंगे अपनी ज़बान और अमल से। Counselling भी एक ऐसा ही प्रोसेस है जिसमें दिल से, नीयत से और अमल से शामिल होना पड़ता है। तो ये एक बड़ा फैक्टर है जिसका एक से दूसरे कल्चर में फ़र्क हो सकता है और हर काउंसलर को अगर ये फ़र्क ना हो, ये तकरीबन वो चीज़ है जो हर कल्चर में काउंसलर को मुश्किल पेश आती है या करनी पड़ती है। इसलिए हम वो बात कर रहे हैं कि अगर आप मुख्तलिफ cultures में Counselling कर रहे हैं तो किन बातों का ख्याल आपको हर कल्चर में जाके हर जगह पे रखना पड़ेगा कि उसका प्लान है, वो उसमें विलिंग है, वो अपने कल्चर से कितना इन टच है और आपका उसके साथ क्या रिलेशनशिप है और आपका नॉलेज क्या है।